चलिए तो आज हम डिस्कशंस कर रहे हैं एक और टॉपिक के बारे में जो है प्रिस्क्रिप्शन राइटिंग का, और जो टॉपिक है वो है peptic ulcer. अभी जैसे हमने बात की थी, प्रिस्क्रिप्शन राइटिंग एक इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है जो आपको प्रैक्टिकल में पूछ सकते हैं, जहाँ पे आपको क्रिटिसिज्म फॉर्म में पूछ सकते हैं। एक रॉन्ग प्रिस्क्रिप्शन दिया जाएगा, उसमें से आपको जो भी रॉन्ग पॉइंट्स हैं उनको पॉइंट आउट करना है और सही प्रिस्क्रिप्शन बाद में लिखना है। तो <clears throat> समझते हैं peptic ulcer के बारे में, हो सके इतना हमने कंसाइज इन्फॉर्मेशन रखा है और एंड में हमने कुछ प्रिस्क्रिप्शंस भी रखे हैं आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए। तो peptic ulcer disease जिसमें एक अल्सर होता है, अल्सर हमें पता ही है कि breach in the continuity of any mucosa. तो म्यूकोजा में जो कंटिन्यूटी ब्रीच होती है, साइजेस अलग अलग होते हैं और जिससे क्या होता है कि जो अल्सर वाला एरिया है वहाँ पे एसिड एक्सपोजर होता है या फिर इरिटेंट एक्सपोजर होता है और जिससे ज़्यादा से ज़्यादा पेप्सिन सिक्रीट होकर ये विशियस साइकिल चलता रहता है। तो लोकेशन के हिसाब से अगर वो स्टमक में है तो उसे गैस्ट्रिक अल्सर कहा जाता है, डिओडिनम में है तो डिओडिनल और इसोफेगस में है तो उसे इसोफेजियल अल्सर भी कहते हैं। पैथोफिजियोलॉजी जानना बहुत ज़रूरी है कि किस प्रकार से एचसीएल का सिक्रेशन होता है। तो एचसीएल का सिक्रेशन होता है कि इंपॉर्टेंट पंप से जो एंड स्टेज में है, जिसे H plus K plus ATPase pump भी कहते हैं। ये पराइटल सेल है जहाँ पे H plus K plus ATPase end में मौजूद है, जहाँ पे पोटेशियम का अपटेक होके H plus का रिलीज होता है और जिससे एचसीएल का सिक्रेशन होता है स्टमक के ल्यूमन के अंदर। आ, लेकिन उसको सिक्रीट होने के लिए ऊपर से तीन रिसेप्टर्स ज़रूरी है। हिस्टामिन है वो सिक्रीट कर सकता है या फिर स्टिमुलेट कर सकता है ये पराइटल सेल को, जहाँ पे एच टू रिसेप्टर का रोल आता है वो स्टिमुलेट करता है। दूसरा है मस्करिनिक एम थ्री रिसेप्टर्स का रोल भी होता है और लास्ट में है गैस्ट्रिन, तो उसके सी सी के बी रिसेप्टर्स को स्टिमुलेट करके वो eventually H plus K plus को स्टिमुलेट करता है। यहाँ पे हिस्टामिन का रोल आता है और वो जो हिस्टामिन है वो रिलीज़ होता है ऊपर से एक और सेल से रिलीज़ होता है, जिसे एंट्रोक्रोमेफिन सेल्स भी कहते हैं। वहाँ पे भी मस्करिनिक रिसेप्टर्स के थ्रू स्टिमुलेशन होता है और हिस्टामिन रिलीज़ होता है, लेकिन यहाँ पे जो मस्करिनिक रिसेप्टर है वो है एम वन। और दूसरा है गैस्ट्रिन, जैसे हमने बात की थी, फूड जैसे ही आता है गैस्ट्रिन सी सी के बी रिसेप्टर को स्टिमुलेट करता है, हिस्टामिन रिलीज करता है। और एक सोमेटोस्टेटिन है वो उसका ऑपोजिट काम है, इनहिबिटरी काम है, तो ज़्यादा सिक्रेशन हो गया उस केस में ये कम करता है। तो इस प्रकार से एंट्रोक्रोमेफिन सेल और उसके बाद पराइटल सेल, दोनों सेल के ऊपर से इवेंचुअली फर्स्ट हिस्टामिन और उसके बाद एचसीएल का सिक्रेशन होता है और जिससे नॉर्मल डाइजेशन प्रोसेस चलता रहता है।
क्यों ये समझना ज़रूरी है? ये समझना इसीलिए ज़रूरी है कि जब एचसीएल का सिक्रीशन बढ़ जाएगा या फिर peptic ulcer वाले पेशेंट होंगे तो हम किस प्रकार से ये सिक्रीशन घटा सकते हैं, किस किस पॉइंट पे काम करके ये सिक्रीशन घटा सकते हैं। तो जैसे हमने बात की कि एक हम जो ये H plus K plus ATPase pump है, यहाँ पे काम करने वाली ड्रग से इस पंप को इनहिबिट कर सकते हैं। हम मेनली यहाँ पे मेन एम वन रिसेप्टर्स को स्टिमुलेट कर रही है, उस वहाँ पे ड्रग दे के उसको बंद कर सकते हैं। आ, फिर हम लोग जो हिस्टामिनिक रिसेप्टर्स हैं वो हिस्टामिनिक रिसेप्टर्स को भी ब्लॉक करके हम लोग एसिड सिक्रीशंस कम कर सकते हैं। तो अल्सर क्यों होता है? यूजुअली इम्बैलेंस होता है जब भी अग्रेसिव फैक्टर्स और डिफेंसिव फैक्टर्स के बीच। कौन कौन से डिफेंसिव फैक्टर्स हैं? डिफेंसिव फैक्टर्स मीन्स के जो म्यूकोजा है स्टमक का या फिर जीआईटी का म्यूकोजा पर से you can कह, कह सकते हैं, उसको प्रोटेक्ट करता है। तो जैसे म्यूकस सिक्रीशन हो गया, बाइकार्बोनेट सिक्रीशंस हो गया, prostaglandins P G I two E two specifically, तो ये लोग भी प्रोटेक्ट करते हैं। ब्लड फ्लो अच्छा हो तो वो भी नाइट्रस ऑक्साइड मीडिएटर जब बात कर सकते हैं कि ब्लड फ्लो अच्छा हो तो भी वो प्रोटेक्ट करता है। तो ये सब प्रोटेक्टिव फैक्टर्स हैं, म्यूकोजल सिक्रीशन, बाइकार्बोनेट सिक्रीशंस, अच्छा ब्लड फ्लो होना, प्रोस्टाग्लैंडिन्स, तो ये सब म्यूकोजा को बचाते हैं। ऑन द अपोजिट साइड क्या क्या अग्रेसिव फैक्टर्स हैं? जैसे हमने प्रोस्टाग्लैंडिन सिक्रीशन बंद कर दिया अल्कोहल पीने से या फिर कुछ दवाइयों से, जैसे एनसेड्स जैसी दवाइयाँ देने से, तो प्रोस्टाग्लैंडिन का सिक्रीशन कम हो गया। इन्फेक्शन हो गया एच पाइलोरी नामक बैक्टीरिया से, तो उससे पीएच गड़बड़ हो गया। एनसेड्स बात की, अल्कोहल बात की, टबैको बात की, या फिर कोई स्ट्रेसफुल सिचुएशन होती है, उस सिचुएशन में एच प्लस का सिक्रीशंस, सॉरी एच सी एल का सिक्रीशंस बढ़ जाता है। स्टीरॉइड्स देने से भी ऐसा होता है। तो ये कुछ अग्रेसिव फैक्टर्स हैं। सो इस प्रकार से जो डिफेंसिव फैक्टर्स और अग्रेसिव फैक्टर्स के बीच जब भी मिसबैलेंस होता है तब ये अल्सर जैसी सिचुएशन क्रिएट होती है। एच पाइलोरी जैसे हमने बात की एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है अल्सर्स में। ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है जिसमें ऐसे फ्लैजेलाज होते हैं और peptic ulcer डिजीज़ के one of the most common causes में इसको भी मिस आउट नहीं करना चाहिए। फीको-ओरल रूट से इन्फेक्शन होता है और ये यूरिएज सिक्रीट करता है जिससे ये अमोनिया प्रोड्यूस करता है और अपने सर्वाइवल के लिए एक अल्कलाइन एटमॉस्फेयर वो क्रिएट करता है जहाँ पे वो सर्वाइव करता है। सो जो एसिडिक पीएच में भी ये सर्वाइव कर सकता है। क्यों इसको निगलेक्ट नहीं करना चाहिए? क्योंकि अगर लॉन्ग टर्म इन्फेक्शन रहा, कंट्रोल नहीं किया तो it can produce gastric cancer. तो एक प्रमोटिंग रीज़न है गैस्ट्रिक कैंसर का। सो, इसीलिए इसको भी हमें निगलेक्ट नहीं करना चाहिए और इसका स्पेसिफिक ट्रीटमेंट है, बाद में उसको डिस्कशंस करेंगे।
तो आ जाते हैं अब कलेक्टिवली ट्रीटमेंट के ऊपर कि किस किस प्रकार की ड्रग से हम लोग peptic ulcer के पेशेंट्स को ट्रीट कर सकते हैं, जो प्रिस्क्रिप्शन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो पहले बात करें कि सबसे क्विक रिलीफ किससे मिलती है। तो क्विक रिलीफ उसी से मिलती है जब भी मान लीजिए एक पेशेंट आया, उसको क्विक रिलीफ चाहिए, तो उसके अंदर जो भी एसिड पड़ा हुआ है उसको हमें क्या करना पड़ेगा, न्यूट्रलाइज करना पड़ेगा। तो न्यूट्रलाइज करने से ही क्विक रिलीफ मिलेगा। बा, बाकी जो दवाइयाँ हैं वो क्या है कि H प्लस का जो रिलीज़ होता है उसे बंद करती है, लेकिन जो पड़ा हुआ H प्लस है या फिर HCl है उसका कोई रोल नहीं है उसके ऊपर। सो क्विक रिलीफ के लिए हमें ऐसी दवाइयाँ चाहिए कि जो पड़ा हुआ HCl है, पड़ा हुआ एसिड है, उसको न्यूट्रलाइज करे। तो इसलिए एसिड न्यूट्रलाइज एजेंट का क्विक रिलीफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। इसलिए एंटासिड्स का एडवर्टाइजमेंट बहुत होता है, काफ़ी सारे ब्रांड नेम से आपने टीवी में देखे होंगे। उसमें ऑब्वियसली अल्कली मिक्सचर होता है, अल्कलाइन मिक्सचर होता है, सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम सिट्रेट पहले सिस्टमिक रूट से भी देते थे, लेकिन अभी नॉन सिस्टमिक रूप से ओरली सिर्फ आपको इंजेस्ट कर लेना है, जिसमें मैग्नीशियम के काफ़ी सारे सॉल्ट है, जैसे magnesium hydroxide, magnesium trisilicate, aluminium के भी सॉल्ट्स हैं, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, मेगाल्ड्रेट, कैल्शियम के सॉल्ट्स हैं, कैल्शियम कार्बोनेट। सो काफ़ी सारे सॉल्ट्स हैं मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, कैल्शियम के, जो एसिड न्यूट्रलाइजिंग प्रॉपर्टी के तौर पे यूज़ होते हैं और क्विक रिलीफ देते हैं। फिर दूसरे आ जाते हैं ऐसी ड्रग्स के जो HCl का सिक्रीशन या गैस्ट्रिक एसिड का सिक्रीशन कम करती है, जैसे हमने बात की थी, हम समझे थे पैथोफिजियोलॉजी में। एक है जो हिस्टामिनिक रिसेप्टर्स को ब्लॉक करते हैं, जिसमें सिमेटिडीन, रेनिटिडीन, फेमोटिडीन, टीडीन से एंड होने वाली दवाइयाँ होती हैं। दूसरे होते हैं प्रोटॉन पंप इनहिबिटर, जो प्राजोल से एंड होते हैं, ओमेप्राजोल, लेंसोप्राजोल, पेंटोप्राजोल, राबेप्राजोल बहुत ही कॉमनली यूज ड्रग्स हैं। एंटीकोलिनर्जिक्स पहले यूज़ होती थी, जिसमें पायरेंजेपिन, टेलेंजेपिन, प्रोपेंथेलिन ये सब दवाइयाँ हैं, और प्रोस्टाग्लैंडिन को प्रमोट करने वाली प्रोस्टाग्लैंडिन एनालॉग मिसोप्रोस्टॉल है। तो ये कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं कि गैस्ट्रिक एसिड का सिक्रीशन कम करती हैं। बाद में एक अल्सर प्रोटेक्टिव्स भी होते हैं। अगर अल्सर बहुत ज़्यादा है, इरिटेशंस उसको कम करने के लिए अल्सर को प्रोटेक्ट करने वाली दवाइयाँ हैं, जैसे सुक्रालफेट हो गया, बिस्मथ हो गया, वो यूज़ होती है। और स्पेसिफिकली एच पाइलोरी अगर इन्फेक्शन है तो उसमें कुछ एंटीबायोटिक्स वो बैक्टीरिया को किल करने के लिए होती है, जैसे अमोक्सिसिलिन, क्लैरिथ्रोमाइसिन, मेट्रोनिडाजोल, टिनिडाजोल और टेट्रासाइक्लिन। तो इस प्रकार से ओवरऑल अल्सर्स में ट्रीट होने वाली ड्रग्स का क्लासिफिकेशन इस प्रकार से होता है। हमें अब जानना पड़ेगा किस प्रकार का रिलीफ पेशेंट्स को चाहिए और उसके प्रकार से हम वो दवाई का यूज़ कर सकते हैं।
तो ये एक फिगर है जिसमें हमने सब मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्लियर किया है। जैसे हमने बात की थी कि ये पराइटल सेल है जहाँ पे एंड में H plus K plus ATPase pump या फिर जिसे प्रोटॉन पंप भी कहते हैं, वो एच सी एल का सिक्रीशन स्टमक के ल्यूमन में करता है। तो क्विक रिलीफ के लिए जैसे हमने बात की थी कि न्यूट्रलाइजिंग अल्कलीज यूज़ करते हैं जो न्यूट्रलाइज करती हैं। फिर जो मस्करेनिक रिसेप्टर्स के स्टिमुलेशन से इवेंचुअल हिस्टामिन रिलीज होता है, उनको एम वन रिसेप्टर्स को ब्लॉक करती हैं पाइपरेजिन, टेलेंजेपिन जैसी ड्रग्स। फिर हिस्टामिनर्जिक रिसेप्टर्स जो एच टू मेन यहाँ पे रोल होता है उसको ब्लॉक करती है हिस्टामिनिक ब्लॉकर्स। प्रोस्टाग्लैंडिन एनालॉग्स जो प्रोस्टाग्लैंडिन रिसेप्टर्स को स्टिमुलेट करते हैं जिससे अच्छा प्रोस्टाग्लैंडिन रिलीज हो और प्रोटेक्टिव इफेक्ट्स मिले, जिसमें मिसोप्रोस्टोल होते हैं। और फिर जो मेन ड्रग्स होती है जो यहाँ पे जो काम करती है वो है P P Is, proton pump inhibitors. ये पंप को इनहिबिट करती है तो लास्ट स्टेज में काम करती है और सबसे इफेक्टिव मेडिकेशन है। तो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर सबसे इफेक्टिव मेडिकेशन है एच सी एल सिक्रेशन कम करने से, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किसी भी प्रकार से मल्टीपल मैकेनिज्म से अगर आप एक ब्लॉक करोगे तो दूसरे मैकेनिज्म से एच प्लस का सिमुलेशन होगा, लेकिन अगर आप ये पंप ही ब्लॉक कर दोगे तो अब उसके पास कोई ऑल्टरनेटिव मैकेनिज्म नहीं है एच सी एल सिक्रेट करने का। तो लास्ट स्टेज पे ये काम करती है, इसीलिए जो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स है इन्हें सबसे अच्छी बेहतरीन दवाई मानी जाती है प्रोटॉन पंप या फिर H plus K plus secretions, H C L secretions कम करने के लिए। तो ये कंबाइंड हमने एक पिक्चर रखा हुआ है कंपैरिजन्स के लिए, छोटे अक्षरों में है, आप पॉज करके देख सकते हैं, लेकिन आपको एक बेहतरीन आइडिया आ जाएगा कि कंबाइंड जब भी देखते हैं हम लोग कंपैरेटिव चार्ट देखते हैं तो हमको बेसिक आइडिया आ जाता है, कंपेयर कर सकते हैं इजीली। तो एंटासिड्स देते हैं जिसमें न्यूट्रलाइजिंग प्रॉपर्टी होती है, जो हार्ट बर्न और क्विक सिम्टम रिलीफ के लिए काम करते हैं। इसमें मेन कंट्राइंडिकेशंस है कि जब भी कैल्शियम के सॉल्ट्स यूज़ करते हैं तो उससे किडनी स्टोन्स हो सकता है, तो उसमें आप अवॉइड करें, ठीक है। ड्रग इंटरेक्शंस हो सकते हैं कुछ एंटीबायोटिक्स के साथ, उसका अब्जॉर्प्शन कम हो। दूसरे साइड इफ़ेक्ट्स में जो मेन होते हैं वो है कैल्शियम और सॉरी मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम के सॉल्ट्स। जैसे हमें पता है कि इसमें जो मेन कॉम्बिनेशन सभी यूज़ होते हैं, जो मोस्ट कॉमनली यूज़ होते हैं, वो एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के सॉल्ट को कंबाइन करके यूज़ किया जाता है। तो कई बार पूछते हैं कि क्यों एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के सॉल्ट्स को कंबाइन करते हैं, क्योंकि मैग्नीशियम जो है वो डायरिया करता है, ऑस्मोटिकली वे से काम करता है, जबकि एल्यूमिनियम क्या करता है, कॉन्स्टिपेशन करता है। तो ये दोनों कंबाइन करने से ये नलीफाई हो जाते हैं, ठीक है। सो इसीलिए एडवर्स ड्रग रिएक्शंस उनका नलीफाई हो जाता है, मोस्ट कॉमनली यूज़ कर सकते हैं। कैल्शियम कार्बोनेट के जब भी सॉल्ट्स यूज़ करते हैं तो हमें किडनी स्टोन जैसी चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए।
तो ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन, हाइपरकैल्सीमिया और फिर कई बार रीबाउंड एसिडिटी भी हो सकता है। आपको एडमिनिस्टर नहीं करना है और मेडिकेशंस के साथ गैप रखना है। सो और कोई मेडिकेशंस चल रही है तो उसके साथ गैप रखना है। आ, पानी अच्छे से पीना है और रीनल डिसीज़ में जैसे हमने बात की तो कॉशनली यूज़ करना है। फिर हो गया हिस्टामिनिक ब्लॉकर्स, जो histaminic receptor specially H two receptors को ब्लॉक करते हैं। हार्ट बर्न, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स या फिर अल्सर्स वाले पेशेंट्स में बेनिफिशियल है। जब तक प्रोटॉन पंप अवेलेबल नहीं था ये ड्रग्स अच्छे से यूज़ होती थी। अब क्योंकि प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स अच्छे से प्राइमरी यूज़ होता है, इस ड्रग का यूटिलाइजेशन कम हो गया है। इसमें भी फेमोटिडिन अच्छी दवाइयाँ हैं। इसके अलावा पहले सिमेटिडिन जो यूज़ होती थी, सिमेटिडिन से काफ़ी सारे एडवर्स ड्रग रिएक्शंस होते थे और एंजाइम इनहिबिटर के तौर पे काम करती थी, तो और ड्रग्स के साथ आपको कॉशियसली देना पड़ता था। अपार्ट फ्रॉम दैट उससे काफ़ी सारे एंटी एंड्रोजेनिक साइड इफ़ेक्ट्स भी होते थे सिमेटिडिन से, इसीलिए वो कम यूज़ हो गई, अब यूज़ ही नहीं होती। फिर रेनिटिडिन और फेमोटिडिन आए, वो कंपेरेटिवली उसमें जो androgenic anti androgenic side effects थे वो कम थे और एंजाइम इनहिबिटिंग प्रॉपर्टी भी नहीं थी। Non specific adverse drug reactions जिससे होते थे, हेडेक हो गया, कॉन्स्टिपेशन, डायरिया हो गया, तो ये सब non specific adverse drug reaction है। अदरवाइज फेमोटिडिन, रेनिटिडिन ये कंपेरेटिवली सेफर ड्रग्स हैं। इसको भी गैप रखना चाहिए, तुरंत नहीं लेना चाहिए, तो 15 से 60 मिनट का गैप रखे फूड और ड्रिंक के बीच में, और अगर और कोई भी बीमारी है तो हमें रिपोर्ट करना चाहिए। फिर आए सबसे effective proton pump inhibitors pantoprazole, rabeprazole, जो अभी कॉमनली यूज़ होते हैं, जो फाइनल स्टेज में काम करते हैं। जैसे हमने बात की तो सभी प्रकार की सिचुएशन जहाँ पे एच सी एल सिक्रेशन बढ़ गया है उसमें यूज़ कर सकते हैं। उससे कुछ अभी देखने को मिला है, कुछ कुछ साइड इफेक्ट्स होते हैं, ऑल्दो मोस्ट कॉमन नहीं है, फिर भी कई बार एलर्जिक रिएक्शंस देखने को मिले हैं। वाइट विटामिन बी ट्वेल्व का अब्जॉर्प्शन के साथ ही इंटरफियरेंस करता है, कैल्शियम के अब्जॉर्प्शन के साथ इंटरफियरेंस करता है, जिंक मैग्नीशियम के अब्जॉर्प्शन के साथ इंटरफियरेंस करता है, जिससे बोन फ्रैक्चर होने का चांसेस ज़्यादा रहता है। कॉन्स्टिपेशन, रीनल डिसीजेस, डिसफंक्शंस भी देखे गए हैं। तो इसीलिए ऑस्टियोपोरोसिस या फिर नेफ्राइटिस वाले पेशेंट्स हैं तो ध्यान से दीजिए और इसको भी थोड़ा टाइम देना चाहिए फूड और इसके बीच में। फिर सुक्रालफेट जैसी ड्रग हुई जी जो अल्सर को प्रोटेक्ट करती है, स्पेसिफिकली जब भी लेबल करते हैं हम लोग अल्सर स्पेसिफिकली हुआ ही है तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए एक प्रोटेक्टिंग लेयर बना देती है। ये जो सुक्रालफेट है ये अंदर जाके एसिडिक एनवायरनमेंट में काम करती है और एसिडिक एनवायरनमेंट में एक स्पेसिफिक लेयर बनाई देती है जो अल्सर के ऊपर पूरा प्रोटेक्ट करता है उसको एच सी एल से और इरिटेशन से, जो काफ़ी इफेक्टिव है। जिसको भी एम्प्टी स्टमक देना चाहिए और इससे ज़्यादातर non specific adverse drug reaction ही होती है।
फिर हो गए कुछ एंटी फ्लैचुलेंट मेडिकेशंस, गैस वगैरह जिसकी कंप्लेन हम लोग करते हैं तो उसमें साइमेथिकॉन जैसी दवाइयाँ यूज़ होती हैं, छोटे बच्चों में भी यूज़ होते हैं। ये क्या करते हैं कि सरफेस टेंशन्स कम करते हैं, एक एक स्पेसिफिक लेयर बना देते हैं जिससे जब भी जो एसिडिक कंटेंट है वो म्यूकोसा के डायरेक्ट कांटेक्ट में ना आए, तो जिससे गैस से जुड़ी हुई तकलीफ़ या फिर जीईआरडी से जुड़ी हुई तकलीफ़ जो है वो कम होती है, जिससे नॉन स्पेसिफिक ईडीआर्स होते हैं और जिसको भी आपको ध्यान में लेना चाहिए। तो जैसे हमने बात की थी एंटासिड्स के बारे में, ये है कि एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के सॉल्ट्स को कंबाइन करके क्यों दिया जाता है, तो उसका रीज़न यही है कि दोनों को कंबाइन करने से जो एडवर्स ड्रग रिएक्शंस है वो उसकी नॉर्मलाइज होती हैं। मैग्नीशियम सॉल्ट्स बिकॉज डायरिया करते हैं और ये कॉन्स्टिपेशंस करते हैं, तो एडवर्स ड्रग रिएक्शन नलीफाई होती है और साथ में मैग्नीशियम्स रैपिड काम करते हैं और एल्यूमिनियम सॉल्ट्स धीरे काम करते हैं, वो भी एक फार्माकोकाइनेटिकली चीज़ है। मैग्नीशियम ऐसी ड्रग्स हैं कि अलग अलग रूट से दे तो अलग अलग इफेक्ट क्रिएट होती है। एक और क्वेश्चन है आपके जानने के लिए, अगर टॉपिकली यूज़ किया जाए मैग्नीशियम तो हाइग्रोस्कोपिक एजेंट के तौर पे काम करती है जो ईडीमा कम करती है। जीआईटी से दिया जाए मैग्नीशियम तो उससे डायरिया होता है, ठीक है, और सिस्टमिकली दिया जाए तो प्री एक्लेम्शिया या फिर एक्लेम्शिया में ये बेनिफिट करती है। तो मैग्नीशियम एक ऐसी ड्रग्स हैं जो अलग अलग रूट से अलग अलग इंडिकेशंस के लिए यूज़ की जाती है। फिर एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको पूछना है कि क्यों प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स को, जैसे तो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स का हाफ लाइफ डेढ़ घंटा ही है, तो फिर भी हम लोग वंस अ डे ही देते हैं उसको, तो कैसे जस्टिफाई करेंगे? डेढ़ घंटा ही उसका हाफ लाइफ है, फिर भी वंस अ डे देते हैं, क्योंकि जो प्रोटॉन पंप है उसको ये इनहिबिट करती है, ये जो दवाई है H plus K plus ATPase pump है उसको ये इनहिबिट करती है, और इसको इनहिबिट करते फिर उसको एक्टिवेट होने में बहुत टाइम लगता है। कई बार तो ये एक्टिवेट नहीं हो पाती, अब नए प्रोटॉन पंप के ऊपर डिपेंड करना पड़ता है। तो ऐसी ड्रग्स को कहते हैं हिट एंड रन ड्रग्स। तो इरिवर्सिबली इनहिबिट करती है H plus K plus pump को, तो फिर से ये पंप बहुत ही कम केस में रीएक्टिवेट हो पाता है। मोस्ट ऑफ द टाइम नया पंप बनने बनता है तभी एक्टिवेट होता है और नया पंप बनने में टाइम लगता है। तो इसीलिए इसे हिट एंड रन ड्रग्स या इरिवर्सिबल इनहिबिटर्स भी कहा जाता है। इसीलिए ऑल्दो इसका हाफ लाइफ कम है लेकिन फिर भी इसका इफेक्ट लॉन्गर टर्म रहता है। फिर आपको पूछना है कि अगर क्लिनिक पे आपके पेशेंट आए जिसे हार्टबर्न की कंप्लेन है और उसको इमीडिएटली पेन रिलीफ करना है तो कौन सी दवाई देंगे, तो आंसर वुड बी एंटासिड्स, क्योंकि जैसे हमने बात की थी कि और जो दवाइयाँ हैं वो एच सी एल का सिक्रीशंस कम करेगी और मैकेनिज्म से ऊपर जाके एच सी एल का प्रोडक्शन कम करेगी, लेकिन जो पड़ा हुआ है उसका क्या, तो अगर क्विक एक्शन चाहिए तो पड़ा हुआ एच सी एल को आपको न्यूट्रलाइज करना होगा और वो न्यूट्रलाइज होगा एंटासिड से ही।
अब बात करते हैं last phase that is H pylori infections. ये स्पेसिफिक इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, तो उसको ट्रीट करने के लिए एंटीबायोटिक्स लगेगी। उसके कुछ रजाइम्स हैं जिसमें तीन ड्रग्स का कॉम्बिनेशन दिया जाता है, एक स्पेसिफिक ड्यूरेशन के लिए दिया जाता है, ठीक है। तो इसीलिए उस हिसाब से आपको ट्रीटमेंट देना पड़ेगा। यहाँ पे स्पेसिफिक कॉम्बिनेशन जो इफेक्टिवली यूज़ होते हैं वो है ओ सी ए और ओ सी एम, जिसमें ओमेप्राजोल या फिर लैंसोप्राजोल नामक एक प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स का कॉम्बिनेशन, साथ में एंटीबायोटिक दैट इज़ क्लैरिथ्रोमाइसिन, एक मैक्रोलाइड ग्रुप की एंटीबायोटिक यूज़ की जाती है, और उसके साथ में एक antibiotic in a form of amoxicillin और मेट्रोनिडाजोल यूज़ की जाती है। सो, इस प्रकार से कॉम्बिनेशन दिया जाता है। मिनिमम चौदह दिन के लिए दिया जाता है और उसके बाद चार से छः वीक भी ट्रीटमेंट लग सकती है। इसके अलावा भी और रिजाइम है जिसमें बिस्मथ का यूज़ होता है एज अल्सर प्रोटेक्टिव, मेट्रोनिडाजोल और टेट्रासाइक्लिन जैसी दवाइयाँ भी इफेक्टिव हैं। टेट्रासाइक्लिन एक आप याद रखें, इंपॉर्टेंट यूज़ है जिसका एंटी एच पाइलोरी ट्रीटमेंट में। रेनिटिडिन, बिस्मथ, टेट्रासाइक्लिन और क्लेरिथ्रो का भी कॉम्बिनेशन यूज़ किया जाता है। ये सबसे कॉमनली यूज़ किया जाने वाला कॉम्बिनेशन से कई बार आपको पूछ सकते हैं। प्रेग्नेंट लेडी फर्स्ट ट्राइमेस्टर में आती है, आती है और अल्सर डिसीज़ है तो आप क्या प्रिस्क्राइब करेंगे? तो safest thing would be the antacids. तो एंटासिड्स बहुत सेफ हैं क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं है। ऑल दो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स भी अब सेफली यूज़ की जाती है, ठीक है, क्योंकि अभी मोस्ट ज़्यादातर यूज़ होते हैं, लेकिन कंप्लीट सेफ्टी उसका एस्टेब्लिश नहीं हुआ है। तो अगर आपको चांस नहीं ही लेना है तो antacid would be the best drug. Misoprostol तो ना ही दें क्योंकि प्रोस्टाग्लैंडिन एनालॉग है और जिससे प्रोस्टाग्लैंडिन एनालॉग्स देने से प्रेगनेंसी टर्मिनेशन का खतरा रहता है। ये क्वेश्चन भी आपको पूछ सकते हैं कि कौन सी दवाई से अल्सर होता है। सो अल्सरोजेनिक ड्रग कौन सी है? तो जैसे हमने बात की एनसेड्स ग्रुप की दवाइयाँ, स्टीरॉइड्स, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स और कुछ साइटोटॉक्सिक एजेंट्स होते हैं कि जो अल्सर्स क्रिएट करते हैं, जिससे अल्सर होने का खतरा रहता है। अब आते हैं एक्सरसाइज के फॉर्म पे प्रिस्क्रिप्शन आपको दिया जाता है कि आप सिम्टोमेटिक रिलीफ दीजिए एक पेशेंट्स को जिसको डिस्पेप्सिया और हार्टबर्न है। तो हमने बात की तो best thing would be the antacids. तो एंटासिड्स दीजिए, ये बेस्ट है, जिसमें एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के सॉल्ट को कंबाइन करके दीजिए। अगर सिरप फॉर्म में दे सके तो सिरप फॉर्म में, नहीं तो आप टैबलेट फॉर्म में दीजिए, ठीक है। और उसके साथ कुछ नॉन फार्माकोलॉजिकल एडवाइस भी दीजिए, जैसे stress, spicy food, alcohol, smoking, ये सब अवॉइड कीजिए। लिक्विड फॉर्म में भी अवेलेबल है एल्यूमिनियम मैग्नीशियम, तो आप एक बॉटल भी एडवाइस कर सकते हैं, जैसे दो टीस्पून आपको थ्री टाइम्स अ डे देना है। फॉलोअप भी आप एडवाइस कीजिए।
डिओडिनल अल्सर सिंपल लिखा हुआ है, जिसमें मेरे ख्याल से जो फर्स्ट लाइन ड्रग है वो ओमेप्राजोल है। अभी फेमोटिडिन ना लिखे तो ही बेहतर है। ओमेप्राजोल आप लिखिए फोर्टी एम जी की पंद्रह कैप्सूल, एक कैप्सूल लेना है, डेली लेना है, वंस अ डे लेना है। और साथ में साथ नॉन फार्माकोलॉजिकल एडवाइस ज़रूर लिखे, उसके भी मार्क्स होते हैं। तो स्पाइसी फूड अवॉइड करें, अल्कोहल, स्मोकिंग फॉलोअप करें और ट्रीटमेंट को पंद्रह से <clears throat> एक महीने, पंद्रह दिन से एक महीने के लिए कंटिन्यू करें। गैस्ट्रिक अल्सर हुआ है तो उसमें भी ओमेप्राजोल अच्छी दवाइयाँ हैं। किसी भी प्रकार का अल्सर है जिसमें ओमेप्राजोल आप आंख बंद करके लिखेंगे तो आपके मार्क्स नहीं कटेंगे क्योंकि फर्स्ट लाइन ड्रग्स हैं। कैप्सूल फॉर्म में अवेलेबल है। जैसे सेम ट्रीटमेंट जो आगे हमने लिखा था वही सेम ट्रीटमेंट यहाँ पे भी रहेगा। जी ई आर डी है, अगेन यहाँ पे पेंटोप्राजोल, ओमेप्राजोल आप लिख सकते हैं। इसके साथ एक आप प्रोकाइनेटिक ड्रग्स भी लिख सकते हैं, जैसे मेटोक्लोप्रामाइड की ये ड्रग्स जो है गैस्ट्रिक प्रोपल्सिव मूवमेंट को प्रमोट करती है, जिससे जो अपोजिट साइड रिफ्लक्स हो रहा है इसोफेजियल म्यूकोसा के थ्रू माउथ में जो कंटेंट्स आ रहा है वो कम होंगे, लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर टाइटन होगा और प्रोपल्सिव मूवमेंट फॉरवर्ड डायरेक्शंस में होगा, जिसमें मेटोक्लोप्रामाइड जैसी ड्रग्स हेल्पफुल रहेगी जो प्रोकाइनेटिक मेडिकेशन है। लेकिन जब भी आप मेटोक्लोप्रामाइड जैसी मेडिकेशन दें तो साइड इफेक्ट्स के ऊपर भी थोड़ा ध्यान रखें, उसको स्पेशली डिटेक्ट करने के लिए। नॉन फार्माकोलॉजिकल एडवाइस दे कि छोटे छोटे मील खाएं। एक बड़ा मील लेने से बेहतर है कि छोटे छोटे मील थोड़े थोड़े समय पर लें। Alcohol, tea, coffee, spicy food, stress वगैरह अवॉइड करें। Food should be taken two hours before the going bed, immediately before going bed ना लें और हेड एंड को ऑलवेज एलिवेट रखें जिससे रिफ्लक्स कम हो। लास्टली एच पाइलोरी इन्फेक्शन अगर डिटेक्ट होता है उसका ट्रीटमेंट अगर आपको पूछते हैं तो जैसे हमने बात बात की थी ओ सी एम और ओ सी ए ट्रीटमेंट, किसी भी रेजाइम को आप लिख सकते हैं। यहाँ पे लेंसोप्राजोल के साथ अमोक्सिसिलिन और क्लैरिथ्रोमाइसिन का रेजाइम लिखा हुआ है, साथ में नॉन फार्माकोलॉजिकल मेजर्स, और जिससे हमने बात की थी कि इसकी ट्रीटमेंट मिनिमम एक महीना तो रहता ही है, डिपेंडिंग अपॉन द कंडीशंस ये दो महीना भी चल सकती है। तो होपफुली आपको peptic ulcers के जो टॉपिक थे उसमें क्लैरिटी मिल गई होगी। हमने हो सके उतना कंसाइज रखा हुआ है इसको, जिससे इंपॉर्टेंट ड्रग्स, उसका क्लासिफिकेशंस, उसके मैकेनिज्म्स और जो इम्पोर्टेंट फार्माकोकाइनेटिक पॉइंट, साथ साथ में एडवर्स ड्रग रिएक्शंस, जिससे आप लोग डिसाइड कर सके कि किस प्रकार की कंडीशन में कौन सी मेडिकेशंस को देना है। कोई डाउट है हमें कमेंट कीजिए। अगर अच्छा लगा है प्रैक्टिकल तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। हमारा पूरा प्लेलिस्ट चेकआउट कीजिए, मत भूलिए हमारे पास पूरा प्लेलिस्ट है, आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। वहाँ पे हमने पूरा फार्माकोलॉजिकल प्रैक्टिकल्स एक पूरा प्लेलिस्ट है जिसमें सब फार्माकोलॉजिकल प्रैक्टिस प्रैक्टिकल्स हमने डिस्कस किए हुए हैं। अगर आप कॉलेज में मिस हो गए हैं तो वहाँ पे जाके आप देखिए, बहुत अच्छी तरह से हिंदी में हमने कंसेप्चुअली समझाया है। काफ़ी सारे वाइवा के क्वेश्चंस भी हमने वहाँ पे इलोबरेट किए हैं। होपफुली आपको ये अच्छा लगा होगा sessions. Thank you very much.